आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तो आज हमें एक सवाल दिया गया है जिसमें हमें कहा है कि निम्नलिखित सदिशों के लंबवत इकाई सदिश ज्ञात कीजिए। ठीक है, यहाँ पे हमें तीन हिस्से दिए गए हैं इस सवाल में। तो हम शुरुआत करते हैं पहले हिस्से। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम जानते हैं कि आपका ए क्रॉस बी, जो आपका ए और बी सदिश का सदिश गुणनफल होता है, वह ए के लंबवत होता है और बी के भी लंबवत होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें इन दोनों सदिश के लंबवत इकाई सदिश निकालना है। तो सबसे पहले हम इन दोनों का सदिश गुणनफल कर दें। ठीक है, तो पहले हिस्से में देखिए, यदि मैं x मान लूँ इसको तीन j cap plus k cap को, और y मान लूँ दूसरे सदिश को माइनस पाँच आई कैप प्लस दो j cap minus k cap को। ठीक है, तो यहाँ पे x क्रॉस y मैं करूँ तो एक सारणिक में i cap j cap k cap लिखा, x के लिए लिखा शून्य तीन और एक, और y के लिए लिखा माइनस पाँच दो और माइनस एक। तो देखिए कितना आएगा यहाँ पे दोस्तों, आपका आया माइनस तीन माइनस दो, तो माइनस पाँच आई कैप। ठीक है, जे कैप के लिए कितना बना, जे कैप के लिए दोस्तों प्लस पाँच, या फिर माफ़ कीजिएगा यहाँ से माइनस पाँच, ठीक है, माइनस पाँच जे कैप, और के कैप के लिए आया आपका प्लस पंद्रह के कैप। ठीक है, अब हमने इन दोनों सदिश के लंबवत एक सदिश निकाल लिया। अब इसकी दिशा में मात्रक सदिश क्या होगा, या इकाई सदिश हम कह लें। तो दोस्तों हम जानते हैं यदि आपके पास कोई सदिश है, मान लीजिए s, ठीक है, तो s क्या होता है, s का मापांक और n कैप, जहां n कैप है s की दिशा में एक मात्रक सदिश। ठीक है, तो n कैप क्या आया, s बटे s का मापांक। ठीक है, तो इसी का इस्तेमाल करते हुए हम इस सदिश की दिशा में इकाई सदिश या मात्रक सदिश निकाल लें तो कितना आ जाएगा, वह आएगा आपका माइनस पाँच आई कैप माइनस पाँच जे कैप प्लस पंद्रह के कैप बटे इसका मापांक। मापांक निकालने के लिए रूट के अंदर पच्चीस प्लस पच्चीस प्लस पंद्रह का वर्ग कितना होगा, टू ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो कितना आया है, टू सेवेंटी फाइव आ गया रूट के अंदर।
ठीक है दोस्तों, नीचे आया रूट के अंदर 275 ठीक है तो इसे हम देखिए 275 को हम लिख सकते हैं। 275 बराबर है 25 गुना ग्यारह के। ठीक है तो 25 अंदर आए तो रूट से पाँच बाहर आ जाएगा। ठीक है तो मैं यहाँ सीधा लिखूं, देखिए तो पाँच बाहर आया और रूट के अंदर ग्यारह रह गया। ठीक है तो पाँच से हम इसको काट दें तो minus i cap minus j cap plus तीन के कैप बटे रूट ग्यारह। दोस्तों, यह आ गया आपका पहले हिस्से का उत्तर। इसी तरह हम दूसरे हिस्से में देखें, दूसरे हिस्से में भी हमें बिल्कुल यही करना है। तो पहले हम x क्रॉस y निकाल लें तो देखिए वह कितना आएगा, दोबारा वही करेंगे। I cap j cap k cap और एक माइनस एक तीन, एक माइनस एक तीन, दो माइनस तीन और कितना है हमारे पास एक। ठीक है तो यहाँ से देखिए कितना मिलेगा हमें। आई कैप के साथ आ जाएगा माइनस एक प्लस नौ तो आठ आई कैप। ठीक है, और जे कैप के लिए कितना आ जाएगा, एक माइनस है तो माइनस पाँच और तो प्लस पाँच बन जाएगा जे कैप के लिए। के कैप के लिए माइनस तीन और प्लस दो तो माइनस के कैप। ठीक है दोस्तों, अब इसकी दिशा में इकाई सदिश हम बिल्कुल उसी तरह निकालेंगे जैसे पहले निकाला था। इसको इसके मापांक से भाग दे देंगे तो रूट के अंदर आठ का वर्ग यानी सिक्सटी फोर प्लस पाँच का वर्ग यानी पच्चीस माइनस एक का वर्ग यानी एक। तो यह आएगा देखिए नीचे बना सिक्सटी फोर प्लस ट्वेंटी सिक्स यानी नब्बे। तो नब्बे है तो हमारा कितना रह जाएगा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं लिखूँ आठ आई कैप प्लस पाँच j cap minus k cap root नब्बे, तो तीन बाहर आ गया और रूट के अंदर रह गया दस। ठीक है, तो यह आ गया दूसरे हिस्से का उत्तर। इसी तरह हम तीसरे हिस्से के लिए देखें तो i प्लस जे और j प्लस के है हमारे पास। ठीक है, तो x क्रॉस y करें हमेशा की तरह, i प्लस जे तो एक एक शून्य और j प्लस के तो एक यहाँ पे, शून्य यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो देखिए इससे क्या निकल के आएगा आपका, यहाँ पे आई कैप के साथ आया दोस्तों एक, तो सीधा आई कैप लिखा मैंने। जे कैप के साथ क्या आ रहा है, माइनस एक, ठीक है, और के कैप के साथ आ रहा है हमारा एक। ठीक है, अब इसकी दिशा में मात्रक सदिश निकालना है तो इसको इसके मापांक से भाग दे देंगे।
ठीक है तो रूट के अंदर आया एक का वर्ग प्लस माइनस एक का वर्ग प्लस एक का वर्ग, यानी i cap minus j cap plus k cap बटे रूट तीन आ गया आपके तीसरे हिस्से का उत्तर। तो दोस्तों, इस तरह हमने तीनों हिस्सों में मात्रक सदिश ज्ञात किए, जो दो हमें सदिश दिए गए थे उनकी लंबवत दिशा में। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।